सेंटिस्तों का कहना है कि हम अंत्रिक्ष के बारे में जितना जानते हैं, इसका 5% भी हम अपनी धर्ती के बारे में नहीं जानते हैं। पिछफी ने अपने अंदर अंगिनेत राष छुपा रखे हैं, जिनका पता हमें शायद आगे आने वाले समय पर पोड़ जाए। पर फिलाल के लिए आई जानते हैं धर्ती के बारे में चार डरामने सच, जो आपको नहीं पता हैं। आप देख रहे हैं, फैक्ट जिनका नमबर एक, अर्बो साल पहले धर्ती के कभी एक जुडवा ग्रह हुआ कर जा था, इसका नाम था थिया, जो कि करीब मंगल ग्रह के आ पर करीब साड़े चार अरब साल पहले धिया धर्ती से टकरा गया, धर्ती में उस ग्रह को काफी हद तक अंदर सोप लिया, और बाकी बचे हिसे से बना हमारा चांद। इस बात की पुष्टी इसे होती है कि हमारे अकार के ग्रह का इतना बड़ा चांद को कहीं और से खेच री खोच पाया, धर्ती का आता हज समुंदर का करीब 90% हिस्सा अभी खोजा ही नहीं गया, धर्ती पर मौझूद करीब 90 प्रतिशत जन्तू समुदर में मौझूद है, और अबी तक हम 2.0.0.0 पानी के जीव जन्तूं के वारे में जानते हैं, और करीब 25.0.0 0.0.0 बादों के होने के भी संभावना है जो दुनिया नश्ट करने में सक्षम हो। नमबर 3 धर्ती पर मौजुद है एक छटके में इंसानों को खतम करने वाले महाकाय जौला मुखी यानि की एक सूपर वॉलकेनों आम जौला मुख्यों की तरह जमीन के ऊपर नहीं होता। ये मौजुज होते हैं जमीन के नीचे जहां ये तब तक टिके रहते हैं जब तक जमीन लावा और गैस का प्रेशर सहल लेती है और जब ये सहन शक्ती के पार हो जाता है तब बनकर फूटता है ये सूपरवल्केन जिसमें मासम को बदलने जैसे की धरफ का युगलाने ग्लोबल वर्मिंग बढ़ाने जैसी शक्ती होती है ये इनसानों के सासर कई अंगिनेत प्रजातियों को विलिप्ट कर सकते हैं अमेरिका का येलो स्रोन पार्क भी एक ऐसा ही सूपरवल्केनों है जो कभी भी फट सकता है नमबर चार धर्ती बदला लिर में पूरी तरह सक्षम धर्ती अपने पूरव वातावरण को हर कुछ करोड साल बाद बदलती हैं इंसानों ने अपने रहेमसन को ठीक करने के लिए धर्ती की दुर्गती कर दी है जंगल कई कुना तेजी से काट जा रहा है हर जगे प्लास्टिक के कच्रा फेला है जा रहा है और वातावरण को भी हर संभव तरिकी से प्रदूशिक थिया जाता है पिछले कुछ सौ सालों में लाखों प्रजातियां विलूप्थ हो गए ہیں और कई लाखों विलूप्थ होने की कगार कर है अगर हम धर्ती की रक्षा नहीं कर पा रहें तो धर्ती अपनी रक्षा खुद करना जानती है प्रदुशल की वज़े से धर्ती ने अपना असर और गुसर दिखाना चालू कर दिया ध्रूगों की बर्फ पिगलने लगी है तापमान बढ़ रहा है और हवा में लेनी वाली साथ भी जहरी ली होती जा रही है और वो दिन दूर नहीं जब धर्ती अपने भले के लिए प्रलेल आकर इंसानों का खात्मा कर देगे ताकि धर्ती पर जीवन का संसार फिर से शुरू हो सके दोस्तों धर्ती से फिकलों का प्लानेट है जिसमें जीवन बसा है तो कोशिश करें कि आप इसके परियावरन को कम से कम नुकसान बहुचाएं और साथी साथ आप कोई वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइफ जरूर करें और कमेंट भी करें और हाँ ऐसे बहुत सारे रोचक और बड़िया वीडियो दिखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बने है यह बिल्कुल फ्री है मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए अल्विगार